हे गाइज नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel EXAM ADDA for STUDY channel पर। सुबह की दोस्तों ब्रेकिंग न्यूज़ है, उनहत्तर हज़ार Shikshak Bharti. दोस्तों छः हज़ार छः सौ छियानवे अभ्यर्थियों को आखिरकार दोस्तों नियुक्ति पत्र कब दी जाएगी, इसके बारे में महत्वपूर्ण अपडेट है। बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए दोस्तों सरकार की कवायद जल्द शुरू होगी, इसके बारे में भी महत्वपूर्ण अपडेट निकल के सामने आ रही है। इन दोनों खबरों के बारे में दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को जानकारी दी जाएगी। आप लोगों से दोस्तों रिक्वेस्ट है, बिना वीडियो स्किप किए हुए अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। पहली बार चैनल पर आप लोग विजिट कर रहे हैं तो आप लोग अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल दोस्तों EXAM ADDA for STUDY channel subscribe कीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन दोस्तों आप लोग ऑन कर लीजिए, जिससे कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो तुरंत उसका नोटिफिकेशन दोस्तों आप सभी को मिल जाए। दोस्तों जो उनहत्तर हज़ार Shikshak Bharti की बात की जाए 3rd counselling वाले भाइयों बहनों के लिए, तो दोस्तों काफ़ी जद्दोजहद के बाद आखिरकार दोस्तों उनकी अट्ठाईस उनतीस जून को काउंसलिंग हुई। लगभग दोस्तों देखा जाए तो 10 से 11 दिन बीत गए हैं, अभी तक दोस्तों इनके हाथ में नियुक्ति पत्र नहीं आई है। कल तमाम युवा साथी दोस्तों एस सी ई आर टी पर भी गए, तो वहाँ से जो खबरें निकल के सामने आई दोस्तों कुछ अच्छी खबर नहीं है, लेकिन जो अपडेट मिल रही है कि दोस्तों आप लोगों को नियुक्ति पत्र इस तिथि तक वितरित कर दी जाएगी। उससे पहले उससे पहले दोस्तों एक महत्वपूर्ण अपडेट है सभी के जीवन से जुड़ी हुई, जो भी उत्तर प्रदेश के निवासी हैं। दोस्तों एक अपडेट है, बहुत ही बड़ी अपडेट है। सीएम आज नई जनसंख्या नीति का करेंगे विमोचन। दो से ज़्यादा बच्चे तो मिलेगी सरकारी, दो से ज़्यादा बच्चे तो नहीं मिलेगी सरकारी नौकरी। पदोन्नति और सब्सिडी भी दोस्तों रोकी जाएगी। जो नई जनसंख्या नीति दोस्तों सरकार लागू करने जा रही है। 19 तक मांगे गए हैं सुझाव। यूपी में आने वाले समय में जिन लोगों के दो से ज़्यादा बच्चे होंगे वे सरकारी नौकरी के लिए अपात्र माने जाएँगे। यही नहीं, ऐसे लोगों को ना तो पदोन्नति मिलेगी ना ही किसी तरह की सब्सिडी। ऐसे लोग स्थानीय निकाय का चुनाव भी नहीं लड़ सकेंगे। दोस्तों स्थानीय चुनाव का जो प्रावधान है दोस्तों नहीं लड़ पाएँगे, लेकिन सांसद विधायक जरूर बन जाएँगे। देखिए दोस्तों इसमें कितने भेदभाव तरीके से दोस्तों नियम कानून बनाए जा रहे हैं। अगर किसी के तीन बच्चे हैं तो दोस्तों स्थानीय चुनाव नहीं लड़ पाएँगे, जैसे प्रधानी चुनाव हुआ, बीडीसी हुआ दोस्तों, ऐसे तमाम चुनाव हैं जो वो नहीं लड़ पाएँगे, लेकिन आप लोग दोस्तों विधायकी चुनाव लड़ पाएँगे, सांसदीय चुनाव लड़ पाएँगे। विधेयक 2021 के मसौदे में किए गए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ रविवार को इसका विमोचन करेंगे। प्रस्तावित विधेयक के मुताबिक दो से ज़्यादा बच्चों के माता पिता सतहत्तर सरकारी योजनाओं व अनुदान का लाभ नहीं ले सकेंगे। इस विधेयक के प्रभाव में आने से, आने के एक साल के भीतर सभी सरकारी कर्मियों व स्थानीय निकाय में चुने गए जनप्रतिनिधियों को एक साथ एक शपथ पत्र देना होगा। शपथ पत्र के बाद अगर वह तीसरी संतान पैदा करते हैं तो प्रतिनिधि का विमोच, निर्वाचन रद्द करने का प्रस्ताव है। साथ ही चुनाव न लड़ने का भी प्रस्ताव देना होगा, जबकि सरकारी कर्मियों का प्रमोशन और सेवा समाप्त करने तक की सिफारिश की गई है। राज्य विधि आयोग ने इस मसौदे पर आम लोगों से 19 जुलाई तक सुझाव मांगे हैं। सुझाव मिलने के बाद इसे अंतिम रूप देकर सरकार को सौंपा जाएगा। दोस्तों, इसमें तमाम खामियाँ हैं, उसको दूर करने की ज़रूरत है, क्योंकि उत्तर प्रदेश दोस्तों जनसंख्या का दोस्तों एक विस्फोट बनता जा रहा है। देखा जाए आबादी दिन प्रतिदिन दोस्तों आपके भारत की बात की जाए चाहे उत्तर प्रदेश की बात की जाए दोस्तों, बहुत ही विकट समस्या उत्पन्न होनी होती जा रही है दोस्तों। जो आज प्रेजेंट टाइम में दोस्तों देखा जाए, जो लूट खसोट भूखमरी है, बेरोजगारों की संख्या बढ़ती जा रही है उत्तर प्रदेश में दोस्तों, उसका तमाम दोस्तों कारण देखा जाए तो दोस्तों आपके जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा मायने रखती है। अब देखते हैं दोस्तों सरकार जो 19 जुलाई तक इस पर मांगा गया है कि 19 जुलाई तक आप लोग अपने सुझाव दे सकते हैं। उसके बाद देखते हैं दोस्तों कि फाइनल ड्राफ्ट में क्या निकल के सामने आते हैं। दोस्तों जो नियम कानून है वो सबके साथ में दोस्तों एक ही तरह का बर्ताव होना चाहिए। जैसे अभी इसमें बात की गई जिसके तीन बच्चे होंगे वो निकाय चुनाव नहीं लड़ पाएँगे, तो दोस्तों निकाय चुनाव क्या दोस्तों कोई भी चुनाव नहीं लड़ पाएँगे, ऐसा मतलब प्रावधान होना चाहिए। इसके साथ में दोस्तों ये जो ड्राफ्ट है केंद्र सरकार के पास भी दोस्तों भेजा जाना चाहिए कि इसको भी आल देखा जाए ऑल इंडिया में दोस्तों इसको लागू करना चाहिए। इसके लिए दोस्तों हम भी तैयार हैं। आपका अपना channel exam Adda for study channel दोस्तों इस मुहिम को दोस्तों सपोर्ट करता है, लेकिन दोस्तों तमाम खामियों के साथ में दोस्तों इसको दुरुस्त करना सरकार की प्राथमिकता में रहेगी दोस्तों, इसको दुरुस्त करना रहेगा। कोर्ट के आदेश के बाद भी नहीं मिली नियुक्ति। उनहत्तर हज़ार Shikshak Bharti में इंटरमीडिएट के बाद प्रशिक्षक डिग्री लेने वाले अभ्यर्थी को कोर्ट के निर्देश के बाद भी नियुक्ति नहीं मिल सकी है। अभ्यर्थियों का कहना है कि हाईकोर्ट ने उनको पद के लिए योग्य मानते हुए नियुक्ति देने का आदेश दिया है। कोर्ट की ओर से पहले 15 मार्च और बाद में 21 जून को जारी आदेश में कहा गया था कि याची को ज्वाइन करवाया जाए।
कोर्ट के दोबारा आदेश के बाद भी प्रार्थी प्रिया देवी बेसिक शिक्षा परिषद से लेकर सभी कार्यालय का चक्कर लगा रही हैं, परंतु कोई सुनने वाला नहीं है। तो दोस्तों, ये हालत है आपके उत्तर प्रदेश की कि यहाँ पर कोर्ट के आदेश को भी नहीं सुना जा रहा है। तो क्या सो दोस्तों, जो हमारे जो भाई बहन हैं, बाईस हज़ार सीटों को ऐड कराने के लिए दोस्तों विशाल धरना प्रदर्शन दोस्तों आयोजित कर रहे हैं बारह जुलाई को, क्या उनकी बातों को सुना जाएगा या नहीं? सबसे बड़ा तो दोस्तों यही सवाल है, सबसे बड़ा दोस्तों यही सवाल है, क्या इसका जवाब पॉजिटिव में आएगा या निगेटिव में? जब उत्तर प्रदेश की माननीय योगी आदित्यनाथ जी की सरकार दोस्तों कोर्ट के आदेश को दोस्तों पालन नहीं कर रही है, तो क्या जो हमारे युवा साथी, जो हमारे क्रांतिकारी साथी दोस्तों मुहिम के साथ लगे हुए हैं कि बाईस हज़ार सीटों को ऐड कर दिया जाए उनहत्तर हज़ार Shikshak Bharti में। दोस्तों एक वक्तव्य, एक बयान माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी का दोस्तों आया कि हम बाईस हज़ार सीटों को ऐड नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग उनके बातों को ज़रा सा भी तवज्जो मत दीजिए, क्योंकि यही वो शख्स हैं जो कह रहे थे 3rd counselling नहीं होगी। अंततः दोस्तों 3rd counselling भी हुई और जो सूचना प्राप्त हो रही है दोस्तों, लगभग आप लोगों के दोस्तों फोर्थ काउंसलिंग भी होने की प्रबल संभावना है। तो कैसे दोस्तों आप लोग इनके बातों पर विश्वास कर सकते हैं? जो आपका 12 जुलाई को दोस्तों धरना प्रदर्शन है दोस्तों, उसमें आप लोग बढ़ चढ़ कर भाग लीजिए दोस्तों। देखते हैं दोस्तों आप लोगों का जो बाईस हज़ार का मुद्दा है ऐड होता है या नहीं, लेकिन आप लोगों का जो दोस्तों कर्तव्य है उसको आप लोग दोस्तों अपना निर्वहन कीजिए, उसको आप लोग लगे रहिए, क्योंकि बहुत ही दोस्तों ऐसा ज्वलंत मुद्दा है दोस्तों, जैसे लोहे का चना होता है, जल्दी चबाने की बात की जाए दोस्तों कोई नहीं चबा पाता, तो वैसे दोस्तों आपका बाईस हज़ार मुद्दे को लेकर है। लेकिन अगर आप लोग लगे रहेंगे तो दोस्तों हो सकता है आप लोगों को सफलता मिल जाए, क्योंकि सरकार दोस्तों बहुत ही चुनाव है 2022 में, बहुत फूक फूक का कदम रखेगी। आप लोग समझ सकते हैं हमारा इशारा दोस्तों किस तरफ है। दो तरफ दोस्तों ये बाईस हज़ार सीटें जा सकती हैं। आप लोग दोस्तों नोट डाउन कर लीजिए, जो हम कह रहे हैं दोस्तों वही होगा। अगर दोस्तों नहीं होता है तो आप लोग इस चैनल से दोस्तों जा सकते हैं, चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों। जो इस चैनल के माध्यम से जानकारी दी जाती है दोस्तों, सौ प्रतिशत दोस्तों ऑथेंटिक जानकारी प्रोवाइड कराई जाती है। दोस्तों सरकार दो तरफ जा सकती है, पहली जो दोस्तों बात की जाए नई प्राथमिक Shikshak Bharti के लिए दोस्तों बाईस हज़ार सीटों को ऐड कर सकती है। दूसरी दोस्तों, अगर आप लोगों का जो बहुत ज़्यादा दबाव पड़ा, बहुत ज़्यादा जिसको कह, कह सकते हैं दोस्तों एक उग्र प्रदर्शन जिस, जिसको कह सकते हैं दोस्तों, अगर वो रहा तो आप लोगों के बाईस हज़ार सीटें ऐड हो सकती हैं। अन्यथा दोस्तों आप लोग बाईस हज़ार सीटों के लिए दोस्तों बोल जाइए। जो सत्य है उसी को दोस्तों आप लोगों के सामने रखा जा रहा है, क्योंकि आप लोग बारह जुलाई को अधिक से अधिक संख्या में पहुँचे दोस्तों। जो आपकी संख्या होनी चाहिए दोस्तों दस से पंद्रह हज़ार होनी चाहिए एस सी आर टी पर। अब बात करते हैं दोस्तों नियुक्ति पत्र कब मिलने जा रही है उनहत्तर Shikshak Bharti 3rd counselling वाले भाई बहनों को। तो दोस्तों जो सूचना प्राप्त हो रही है बीस जुलाई के आसपास दोस्तों इनको नियुक्ति पत्र दे दी जाएगी। सौ फीसदी दोस्तों ऑथेंटिक जानकारी है कि बीस जुलाई तक दोस्तों सभी के हाथों में नियुक्ति पत्र वितरित कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों ऐसे ही जानकारी के लिए, ऐसे ही अपडेट के लिए आप लोग अपना channel EXAM ADDA for STUDY channel subscribe कीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए, जिससे कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो तुरंत उसका नोटिफिकेशन आप सभी को प्राप्त हो जाए। अंत तक जुड़े रहने के लिए हमारे सभी सम्मानित साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।